Hi guys, welcome back to my channel and welcome to another beautiful day. आज का दिन बहुत ही खूबसूरत है और आज हम बनाने लगे हैं sabudana का या sabudana का एक डेजर्ट या खीर कह लें, तो ये बहुत ही यमी बनेगा। वैसे तो इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं, लेकिन समर के लिए स्पेशली ये बहुत ही बेस्ट है क्योंकि ये ठंडा होता है और बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, बूढ़ों के लिए, सबके लिए ये बेस्ट है। तो अगर आप इसको मेरे तरीके से बनाएंगे तो ये बहुत ही यमी बनेगा और जो नहीं खाते हैं वो भी इसको खाएंगे। तो चले हम बन, बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पर देखें हमारे पास हाफ़ कप है sabudana, जिसको मैंने चार पाँच घंटे पहले से भिगो के रखा हुआ है। आप इसको ओवरनाइट भी भिगो के रख सकते हैं क्योंकि इसमें से ये साफ़ हो जाता है और सेकंड ये कि ये जल्दी से फिर पक जाएगा। तो अभी जी हमने अपने पैन में, सॉस पैन में पानी रख दिया है। पानी मैंने बहुत ज़्यादा नहीं लिया क्योंकि इसको मैंने पहले से भिगो के रखा हुआ है, इसलिए मैंने एक कप से भी कम पानी लिया है। तो अभी हम इसको डाल देंगे इसमें क्योंकि sabudana हमारा जो है काफ़ी फूल गया है। ये बहुत ही अमेज़िंग है, इसके बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं, लेकिन समर के लिए तो ये बहुत ही बेनिफिट्स है, बेस्ट है। और हमारे इंडियंस जो हैं इसको फास्टिंग में कंज्यूम करते हैं, इसका बना के खिचड़ी खाते हैं और इसके इसको समर में डेजर्ट में भी डाला जाता है। बहुत सारे इसके डेजर्ट जो हैं वो बनाए जाते हैं। तो देखें दो तीन मिनट में ही ये फूल गया है और इसको हमने जब तक पकाना है, चम्मच इसमें हमने प्रॉपर चलाते रहना और इसको तब तक पकाना है जब तक ये ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाता। तो ये बहुत ही जल्दी से बन जाता है जब कि इसको पानी में पहले से भिगोया हो तो ये बहुत ही जल्दी से बन के तो तैयार हो जाता है। ये हमारे चूल्हे के ऊपर प्रॉपर लाइट नहीं आ रही, इसलिए मैं ये लाइट जो है इससे करती हूँ। और आप देखें ये कितनी जल्दी से फूल गया है और सही हो गया, लेकिन अभी ये पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट नहीं हुआ। आपने इस पर चम्मच जो है वो प्रॉपर चलाते जाना है। इसको मैं हल्की सी आंच पे कर देती हूँ और अभी मैं इसमें डाल देती हूँ दूध। दूध हम इसमें डालेंगे हाफ़ लीटर। ये मेरा फ्रेश मिल्क है और पहले से बॉयल है।
ये बहुत ही यमी सा बन के तो तैयार होगा और मुझे तो आजकल ये बहुत ही पसंद आ रहा है। ये जो इसमें बॉल से बन जाते हैं ना, ये छोटे छोटे से मोती जैसे, ये बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और बहुत ही मज़े के लगते हैं। आपने इसको पूरा देखना, ये बहुत ही मज़े का यमी सा बन के तो तैयार होएगा डिज़र्ट और आपको भी ये बहुत ही पसंद आएगा। तो इसको ना हल्की ही आंच पे पकाते हैं, वरना तो ये उबल उबल के तो बाहर आ रहा है और ये बिल्कुल सही हो गया। इसके ये जो छोटे छोटे से मोती हैं ना, ये बिल्कुल ठीक हो गया, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। और अभी मैं इसमें डाल दूँगी, मेरे पास चार पाँच जो है टेबल स्पून चीनी है। चीनी आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं क्योंकि हम लोग जो है ये रिफाइंड शुगर कम खाते हैं, आप लोग अपने हिसाब से ज़्यादा डाल सकते हैं। तो अभी इसमें मैंने डाल दी है जी चीनी और साथ में मैं एक और चीज़ इसके डालूँगी जो कि इसको ज़्यादा फ्लेवरफुल और यमी बनाएगी, तो मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये है जी हमारे पास ड्राई मिल्क है, ये तकरीबन चार पाँच टेबल स्पून है। तो ये मैं इसमें डाल रही हूँ ड्राई मिल्क का, जो कि बनाएगा इसको और ज़्यादा यमी। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। ये ऐसे लगेगा जैसे हमने इसमें मावा डाला हुआ है या हमने इसमें कोई आ, खोया डाला हुआ है, इस तरह का टेस्ट आएगा इससे और ये बहुत ज़्यादा इससे यमी हो जाएगा। इसको हम अब चम्मच चलाते रहेंगे प्रॉपर और इसको हम हिलाते रहेंगे। ये देखें कितना खूबसूरत सा हो गया है। इसको हम थोड़ी देर करते रहेंगे, इसी तरह से चलाते रहेंगे और थोड़ा सा इसको हम मज़ीद जो है इसको थिक कर लेंगे। तो अभी देखेंगे जी ये हमारा बहुत ही यमी सा बन के तो तैयार हो गया है। आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपको मज़ा ही आ जाएगा, इतना यमी और इतना टेस्टी बनता है। अगर हम इसमें ये ड्राई मिल्क जो है वो ऐड कर दें तो ये हमारा बन के तैयार हो गया है। और देखें कितना हमने डाला था और कितना ज़्यादा हो गया और बहुत ही ये मज़े का बन के तो तैयार हो गया। तो अभी हम अपने चूल्हे को कर देते हैं बंद और इसको डिश आउट कर देते हैं। ओके जी, तो अभी मैंने ये दो डिश इसलिए रखे हैं क्योंकि मुझे लग ही रहा है कि ये एक में पूरा नहीं आएगा, इसलिए मैं इसको दो में डालूँगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा है और डिश हमारी उस हिसाब से जो है छोटी है।
ओके जी, ये हो गई हमारी फुल और बाकी का हम डाल देते हैं इस वाले बाउल में। और इसको तो मैं साफ़ कर करके खाऊंगी, क्योंकि मैंने आजकल ये बहुत खाना शुरू किया, मुझे इसका बहुत ही मज़ा आता है। तो अभी हमारे पास कुछ है जी किशमिश है, इससे मैं इसको डेकोरेट कर देती हूँ। ये बहुत ही मज़े की एक स्वीट डिश भी बन जाती है। और आजकल गर्मियों में इसको बहुत ज़्यादा डिज़र्ट में भी डाला जाता है, स्मूदीज़ में डाला जाता है। और ये इसमें भी डाल देते हैं जी। और मेरे पास कुछ आलमंड भी हैं, वो भी इसके ऊपर हम डाल देते हैं। तो इसको मोर यमी बनाएंगे। डन। आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही यमी बनेगा। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। ये बहुत ही हेल्दी है, यमी है। पसंद आई हो तो लाइक करें और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें और शेयर भी करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।